Two, one.
Mobile manufacturing की नई यूनिट भारत के साथ ही ये उत्तर प्रदेश और नोएडा के लिए भी एक गर्व का विषय है। सैमसंग का global R and D hub Bharat में है और अब ये मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी भी हमारा गौरव बढ़ाएगी।
What you see now is the world's largest and the most technologically advanced mobile phone factory.
दुनिया के हर उस कारोबारी को खुला आमंत्रण है जो न्यू इंडिया के नए और ट्रांसपेरेंट बिजनेस कल्चर का लाभ उठाना चाहता है।
भारत में दुनिया की सबसे बड़ी मोबाइल फैक्ट्री, उद्घाटन के लिए खुद प्रधानमंत्री का आना और दक्षिण कोरिया के राष्ट्रपति को साथ लाना, इससे बेहतर मौका मेक इन इंडिया की उस मार्केटिंग का कोई और नहीं हो सकता जिसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से अच्छा कौन समझता होगा।
मुझे बताया गया है कि यहां बनी ये यूनिट कंपनी की सबसे बड़ी मोबाइल फोन मैन्युफैक्चरिंग यूनिट होगी। यहां हर महीने लगभग एक करोड़ फोन बनेंगे। महत्वपूर्ण ये भी है कि यहां जो भी प्रोडक्शन होगा उसका तीस प्रतिशत एक्सपोर्ट होगा, दुनिया के अलग अलग देशों में जाएगा। निश्चित तौर पर इससे ग्लोबल मार्केट में आपकी स्थिति और मजबूत होगी। यानी कोरिया की टेक्नोलॉजी और भारत के मैन्युफैक्चरिंग और सॉफ्टवेयर सपोर्ट से दुनिया के लिए हम बेहतरीन प्रोडक्ट तैयार करेंगे। यही हम दोनों देशों की ताकत है और यही हमारा साझा विजन है।
दक्षिण कोरिया की कंपनी सैमसंग मोबाइल के सबसे बड़े ब्रांड्स में से एक और सबसे बड़ी फैक्ट्री यू पी के नोएडा में। दावा यही है कि सैमसंग अपनी नोएडा फैक्ट्री से हर महीने करीब एक करोड़ बीस लाख मोबाइल बनाएगी। ये मोबाइल न सिर्फ भारत के लिए बल्कि दुनिया के दूसरे देशों में भी निर्यात होंगे। नोएडा की मोबाइल फैक्ट्री में सैमसंग ने करीब पांच हजार करोड़ रुपए लगाए हैं। इससे न सिर्फ उसका प्रोडक्शन दुगना होगा बल्कि पंद्रह हजार नई नौकरियां मिलेंगी।
बीते चार वर्षों में फैक्ट्रियों की संख्या, मोबाइल फैक्ट फोन बनाने वाली फैक्ट्रियों की संख्या दो से बढ़कर के एक सौ बीस हो गई है। और खुशी की बात है कि जिसमें से पचास से अधिक तो सिर्फ और सिर्फ यहां नोएडा में है। इससे चार लाख से अधिक नौजवानों को सीधा रोजगार मिला है। रोजगार निर्माण में भी सैमसंग की भू, अग्रणी भूमिका रही है। पूरे देश में लगभग सत्तर हजार लोगों को आपने सीधा रोजगार दिया है, जिसमें से लगभग पांच हजार यहां नोएडा में है।
मेक इन इंडिया वाली मार्केटिंग से पीएम ने इसे दक्षिण कोरिया और भारत के तालमेल का प्रतीक बताया। दक्षिण कोरिया के राष्ट्रपति मून जे इन कल ही भारत चार दिन के दौरे पर आए हैं। पहला कार्यक्रम ही नोएडा में सैमसंग के नए मोबाइल प्लांट के संयुक्त उद्घाटन का बना। पीएम मोदी दक्षिण कोरियाई राष्ट्रपति को लेकर मेट्रो से नोएडा आए। मंडी हाउस स्टेशन से बोटेनिकल गार्डन स्टेशन तक दोनों ने साथ में सफर किया। दोनों नेताओं के स्वागत की तैयारियां खुद मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ देख रहे थे, जो कल ही नोएडा के सैमसंग प्लांट पहुंचकर सब तैयारियों का जायजा ले चुके थे।
इस फैक्ट्री में पैंतीस हजार से प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रोजगार सृजन का जो प्रस्ताव है, उसके अनुरूप उत्तर प्रदेश सरकार ने इन्हें मदद की। प्लांट के लिए पचास मेगावाट का सबसे बड़ा बिजली कनेक्शन उपलब्ध कराना, चार महीने की रिकॉर्ड अवधि में बाईस किलोमीटर लंबी विद्युत लाइन को यहां पर पहुंचाने, उसको ऊर्जीकृत करने का कार्य प्रदेश सरकार ने यहां पर संपन्न किया।
यूपी सरकार का कहना है कि रिकॉर्ड तोड़ समय में नोएडा की सबसे बड़ी मोबाइल फैक्ट्री लगवाने में मदद की गई। पिछले साल मई में दक्षिण कोरिया की कंपनी सैमसंग से एम ओ you sign हुआ था। जून में भूमि पूजन हो गया और करीब एक साल में ही पांच हजार करोड़ के निवेश से नया प्लांट भी तैयार हो गया।
उत्तर प्रदेश में जब आदरणीय योगी जी के नेतृत्व में उन्नीस मार्च को सरकार बनी और मेरे को ये विभाग माननीय मुख्यमंत्री जी द्वारा और पार्टी नेतृत्व द्वारा दिया गया, तो सैमसंग के लोगों ने मुझे संपर्क किया कि पिछले कुछ समय से उनके जो कंसर्न्स थे यूपी में, इश्यूज थे, वो रिजॉल्व नहीं हो पा रहे थे। इसके कारण वो यूपी छोड़ के अन्य किसी राज्य में अपना नया एस्टैब्लिशमेंट और एक्सपेंशन ले जाने के लिए तैयार थे। मेरी उनसे चर्चा हुई, बातचीत हुई, मैंने माननीय मुख्यमंत्री जी से उनकी भेंट करवाई और एक महीने के अंतर्गत ही जो लोग यूपी छोड़कर जाना चाहते थे उन्होंने यूपी के एक्सपेंशन का अपना प्लान हमारे को सबमिट कर दिया और अठारह पाँच सौ करोड़ रुपए तब तक उन्होंने लगभग इन्वेस्ट किए हुए थे। चार हज़ार नौ सौ पंद्रह करोड़ रुपए का उन्होंने नया इन्वेस्टमेंट प्लान दिया।
नोएडा की सबसे बड़ी मोबाइल फैक्ट्री और एक साल के अंदर काम पूरा होना, सिस्टम में ऐसी स्पीड को सरकार अपनी उपलब्धि के तौर पर बता रही है, जिसमें निवेश की हर रुकावट को दूर करने वाले दावे हैं। नोएडा में सैमसंग प्लांट वाला इंटरनेशनल शो दुनिया के लिए भी मेक इन इंडिया का एक नया मैसेज देने की कोशिश है। दिल्ली से अशोक सिंघल और सिद्धार्थ के साथ संजय शर्मा, नोएडा, आज तक।